Hello everyone, welcome back to exam focus. As per your request Delhi का ये दूसरा करंट अफेयर जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है दिल्ली पुलिस, DMRC, DSSSB, DDA के एग्जाम्स के लिए। ये नए क्वेश्चंस हैं, इसमें बजट वाले क्वेश्चंस भी इंक्लूडेड हैं, तो do watch till the end. पहला वीडियो का एक्सटेंशन है, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जिन लोगों ने नहीं देखा है तो आप इस डिस्क्रिप्शन में जाके पहला वीडियो भी ज़रूर चेकआउट करो, उसमें पूरे एक साल का क्वेश्चंस मैंने डाला है जो कि इंपॉर्टेंट है। इस वीडियो में आपको बहुत सारे एमसीक्यूज हम जल्दी जल्दी डिस्कस करेंगे, और जो लोग पहली बार देख रहे हैं do like share and subscribe. जो लोग इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स तक पहुंचाना चाहते हैं ज़रूर कर दें। और हाँ, एक चीज़ और कि मैं इस वीडियो का जो लिंक है वो अपने website my exam notes dot com पे भी डाल दूंगा, वहाँ पे सार मिल जाएगा, pdf भी मिल जाएगी। चलिए शुरू करते हैं। The first women vice chancellor of J N U Jawaharlal Nehru University कौन है पहली वाइस चांसलर? तो उनका नाम है शांति श्री धुलीपुडी पंडित। और यहाँ पर आपको एक दो चीज़ आपको बता दूं कि इनके इन्होंने रिप्लेस किया किसको, एम जगदीश कुमार को। इनका जो टेन्योर होगा वो पाँच साल का होगा, फाइव इयर्स का। और ये थर्टीन्थ तेरहवीं जो है वाइस चांसलर दिल्ली की जे एन यू की रहेंगी। तो answer is Shanti Shri Dhulipudi Pandit. नाम लंबा इसलिए मुझे लगता है आप रिकॉल कर लेंगे जल्दी। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। The newly elected lieutenant governor of Delhi. तो दिल्ली के न्यूली इलेक्टेड लेफ्टिनेंट गवर्नर कौन थे? अभी इसके पहले वाले को तो आपको पता होगा कौन थे, अनिल बैजल। लेकिन उसको रिप्लेस करके अब कौन बन गए हैं? तो अब बन गए हैं विनय कुमार सक्सेना। और ये ट्वेंटी सेकेंड बाईसवें लेफ्टिनेंट गवर्नर ऑफ दिल्ली हैं। इनका ओथ सेरेमनी कौन एडमिनिस्टर करता है? तो chief justice of Delhi high court. ठीक है, दिल्ली हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस इनका ओथ एडमिनिस्टर करते हैं। और आपको एक स्टैटिक जीके का यहाँ पार्ट भी बता दूं कि अगर कभी एग्जाम में पूछ लिया गया कि पहले कौन थे, पहले लेफ्टिनेंट गवर्नर कौन थे, तो आदित्यनाथ झा थे, ये थे फर्स्ट। तो इतना इंफॉर्मेशन मुझे लगता है इस वीडियो इस क्वेश्चन पे काफ़ी है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। Winner of pro kabaddi tournament. तो स्पोर्ट्स के क्वेश्चन भी काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। तो प्रो कबड्डी टूर्नामेंट का शायद एट्थ एडिशन इस बार हुआ था और उसके विनर, क्योंकि दिल्ली का हम क्वेश्चन कर रहे हैं इसलिए दिल्ली इसकी विनर है। इन्होंने किसको हराया था? तो पटना को हराकर, क्योंकि पटना रनर अप थी, R U N N E R runner up. और इस ये मुकाबला काफ़ी क्लोज था, थर्टी सेवन थर्टी सिक्स से पटना पायरेट्स को हराया था दिल, दबंग दिल्ली ने। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। Now who is the new chief justice of DMRC? Delhi metro के नए चीफ जस्टिस, नए चीफ कौन है? चीफ जस्टिस नहीं, चीफ कौन है? तो चीफ हैं अब विकास कुमार। इसके पहले कौन थे? लेफ्ट साइड में आप देख रहे हैं मंगू सिंह को, जो कि 2012 से दिल्ली मेट्रो के चीफ थे। उसके पहले कौन थे? मेट्रोमैन। ये आपको याद रखना है, इनको मेट्रोमैन बोला जाता है, कई बार लोग भूल जाते हैं। और विनय विकास कुमार जो हैं वो प्रेजेंटली जो है DMRC के चीफ होंगे। इन्होंने जो कार्यभार है वो फर्स्ट अप्रैल 2022 से संभाला है, इसलिए एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आने वाले DMRC, DDA के जैसे एग्जाम्स के लिए या दिल्ली भी किसी के एग्जाम्स के लिए। और पिछले तीन दशक से विकास कुमार जो हैं, जो ऑपरेशंस पार्ट है DMRC का, उससे एसोसिएटेड है।
अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। इतना इन्फॉर्मेशन इस वीडियो के लिए। Now first state of India to get smart card for arms. अब आर्म्स के लिए स्मार्ट कार्ड वाली पहली जो इंडिया की स्टेट है वो है दिल्ली। अभी Delhi police, Delhi police to be specific, Delhi police के जो कर्मचारी हैं, जो पुलिसमैन हैं, उनको अब ये पहले क्या होता था कि ये बुकलेट जैसा दिया जाता था, जैसे आप राशन कार्ड देखते हैं उसी तरीके का आर्म्स कार्ड भी बनता था, लेकिन अब उसको रिप्लेस किया जाएगा स्मार्ट कार्ड से। जो जो ये जो कार्ड हैंड जो डॉक्यूमेंट्स है उनको स्मार्ट बनाया जा रहा है। तो दिस इज़ अ वे कि दिल्ली पुलिस को स्मार्ट पुलिस की तरफ लाया जा रहा है। और इसको खुद seventy five anniversary of Delhi police के, के दिन जो हमारे होम मिनिस्टर हैं अमित शाह, उन्होंने इसको लॉन्च किया था। ठीक है, तो answer is Delhi. Moving to the next question, Jai Bhim Mukhyamantri Pratibha Vikas Yojana 2022 is associated with. तो जय भीम मुख्यमंत्री प्रतिभा विकास योजना का जो एसोसिएशन है वो किस चीज़ से? To provide financial assistance to S T, S C, O B C and minorities. क्या किसमें करेगी क्या? देखिए दिल्ली सरकार क्या करना चाहती है कि जो बच्चों, एक आप समझ लो कि जिन बच्चों की फैमिली की कुल इनकम दो लाख से नीचे है, ये क्राइटेरिया नंबर वन, अगर इससे कम क्राइटेरिया है और उस बच्चे ने किसी भी तरीके की कोचिंग इंस्टीट्यूट की एग्ज़ाम को क्वालिफाई कर लिया है, ठीक है, एग्ज़ाम क्वालिफाई कर लिया, तो क्या होगा इससे? इससे जो दिल्ली सरकार है उन बच्चों को, और तीसरा क्राइटेरिया क्या होना चाहिए, एससी हो, एसटी हो, ओबीसी हो या फिर माइनॉरिटी में आता है, तो उन बच्चों को दिल्ली सरकार पच्चीस सौ रुपये पर मंथ देगी। कितना? रुपीज़ ट्वेंटी फाइव हंड्रेड। और इस पैसे को <clears throat> वो अपने कोचिंग या फर्दर एजुकेशन के लिए यूज़ कर सकते हैं। तो अभी प्रेजेंटली अगर बताऊं आपको तो करीब पाँच हज़ार स्टूडेंट ऐसे जो हैं वो इसमें ये जो जय भीम मुख्यमंत्री प्रतिभा विकास योजना उससे जुड़ चुके हैं। और अगर आपके आसपास भी ऐसे कोई बच्चे हैं तो आप भी उनको इसके बारे में बता सकते हैं। Moving to the next question, now who has been selected as brand ambassador of देश का मेंटर प्रोग्राम। ये पिछले वीडियो में जो दिल्ली का करंट अफेयर था उसमें हमने देश का मेंटर प्रोग्राम के बारे में क्या है वो हमने डिस्कस किया था। आ, कोई भी आ, आप जैसे कोई भी व्यक्ति पूरे देश में से बच्चों को पढ़ा सकते हैं, स्पेशली नाइन टेंथ के लिए लॉन्च किया गया, लेकिन उससे ज़्यादा उम्र के लिए भी आप मेंटर कर सकते हैं उनके करियर गाइडेंस को लेकर। और उसके देश के उस देश के मेंटर के जो ब्रांड एम्बेसडर उसके बारे में मैं बताना भूल गया था, तो इस वीडियो में उसका आंसर बता रहा हूँ मैं। तो देखिए बाकी जितने भी सेलिब्रिटीज़ हैं जनरली दिल्ली से आते हैं, मनोज बाजपेयी दिल्ली से नहीं आते हैं, लेकिन बाकी देखिए गौतम गंभीर आते हैं, ऋषभ पंत आते हैं, तो इन कंफ्यूजन हो सकता है, इसलिए आपको आंसर बता दूं। इसका आंसर है सोनू सूद। ठीक है, सोनू सूद ने कोविड के समय काफ़ी योगदान दिया, काफ़ी समाज सेवा की, गरीबों की मदद की और लोगों की मदद की। इससे इंस्पायर होकर जो अरविंद केजरीवाल है उनको ब्रांड एम्बेसडर के लिए आ, उनको बनाना चाहते थे और बनाया भी। Moving ahead, the first smoke tower of the country came up at which place of Delhi? तो दिल्ली में पहला स्मोक टावर जो आया वो कहाँ पर आया? वो आया कनॉट प्लेस में। अब देखिए इसमें जो टोटल कॉस्ट हुआ था, ये क्वेश्चन हमने करंट अफेयर में पहले डिस्कस किया है, लेकिन क्योंकि दिल्ली से स्पेसिफिक है इसलिए हम फिर से कर रहे हैं। बीस करोड़ रुपए इसकी लागत से बना है और एक किलोमीटर के रेडियस में ये एयर को प्यूरिफाई करेगा। इसका जो हाइट है करीब चौबीस मीटर है और अलग अलग जगहों पर गौतम गंभीर ने भी एक जगह दिल्ली में, मुझे जहाँ तक याद आ रहा है कि उन्होंने भी प्लांट, इस तरह के प्लांट को इम्प्लीमेंट करने की कोशिश करी थी। I don't know उसकी प्रोग्रेस वर्क कहाँ तक पहुँची है, बट ये जो है कनॉट प्लेस में सिचुएटेड है। मूविंग अहेड, फोटो आप देख सकते हैं। और Delhi government partnered with dash for real time bus tracking. किसके साथ दिल्ली गवर्नमेंट पार्टनर करी है बस ट्रैकिंग के लिए? तो देखिए ये मैप रिलेटेड कंपनी होगी, चार ऑप्शन भी इसी से एसोसिएटेड है, but the best one is Google और सबसे बड़ा भी है। तो गूगल के साथ दिल्ली गवर्नमेंट का टाई अप हुआ है और इसमें क्या करेगी कि देखिए तीन हज़ार बसेस ऑलरेडी प्रेजेंटली दिल्ली में लाइव ट्रैकिंग की फैसिलिटी अवेलेबल है और डीटीसी के बसेस को भी इसमें इंक्लूड किया जाए ताकि जो आम जनता है उसको सहूलियत हो कि बस का रूट कौन सा है, बस की टाइमिंग कब होगी, अराइवल डिपार्चर टाइम कब होगा, उसी हिसाब से लोग अपना दिन जो डिपार्चर या अराइवल है वो प्लान कर सके। और जो ट्रांसपोर्ट मिनिस्ट्री है दिल्ली की वो गूगल के साथ इस एग्रीमेंट में इंटर करी है। ठीक है, moving ahead. Now, what amount has been allocated by Delhi government for startup policy in budget 2022-23? तो ये बजट से एसोसिएटेड क्वेश्चन, तो 50 करोड़ जो है रुपए इसके लिए एलोकेट किए गए हैं। अब देखिए इसमें दो तीन दो तीन तरह के और पॉलिसी, हम स्टार्टअप पॉलिसी के बारे में भी आपको बताएंगे क्या है ये, बट जो अलग अलग और भी पॉलिसीज आई हैं वो है स्मार्ट फार्मिंग पॉलिसी और दिल्ली इलेक्ट्रॉनिक पॉलिसी। तो ये दो आप याद रखना। हालांकि इसके बारे में बता दूं कि 20 मेंबर का एक कमेटी या टास्क फोर्स, 20 मेंबर का टास्क फोर्स एक तैयार किया गया है। इसका एजेंडा क्या है कि 2030 तक दिल्ली को startup capital of the world की तरह देखा जाए। स्टार्टअप हब बोल लो या स्टार्टअप हब मैं बोल देता हूँ, स्टार्टअप हब ऑफ वर्ल्ड। और इनका ये एजेंडा है कि करीब दिल्ली में 15,000 से ज़्यादा जो है स्टार्टअप्स आए। ठीक है, और गवर्नमेंट इनको क्या करेगी कि फाइनेंशियल फाइनेंशियल हेल्प प्रोवाइड करेगी। और किस तरीके की हेल्प प्रोवाइड करेगी, for example setting up of जो बिजनेस है उसको लेकर, रेंट को लेकर, रेंट में किफ़ायती करेगी सरकार, और स्टार्टअप ऑफिसेस को ऑफिस के लिए स्पेस प्रोवाइड कर सकती है। तो इस तरह की चीज़ें यहाँ पर आपको देखने को मिलेगी। तो answer is fifty crore. Now moving to the next question.
In budget 2022-23 which among the following sector is allocated with highest expenditure? तो दिल्ली में जो बजट एलोकेट हुआ था वो करीब आपको बता दूं कि 75,800 करोड़ का बजट था 2022-23 का। अब इसमें जो एक्सपेंडिचर गवर्नमेंट सबसे ज़्यादा दिखाई है वो है एजुकेशन को लेकर। एजुकेशन में लगभग 22% एक्सपेंडिचर गवर्नमेंट का है, जो कि किसी भी स्टेट से बहुत ज़्यादा है। इसकी कुल लगभग जो आ, आप एक्सपेंडिचर कह सकते हो गवर्नमेंट की एजुकेशन पे, वो करीब 16,300 करोड़ रुपए की है। और इसके अलावा जैसे अलग आप जो डिपार्टमेंट देख रहे हैं हेल्थ, तो हेल्थ में गवर्नमेंट करीब 14.8 मतलब लगभग 15% एक्सपेंड करेगी। उसी तरीके से एनर्जी एंड यूटिलिटी पे 5.1%, अर्बन डेवलपमेंट पे कुछ पैसे खर्च करेगी लगभग 4.9%। तो इस तरीके से दिल्ली गवर्नमेंट जो है पैसा अपना एक्सपेंडिचर करने का प्लान बनाया है। तो ये कुल करीब जो दिल्ली का ओवरऑल मोटा मोटा आप देखें तो एजुकेशन में सबसे ज़्यादा एक्सपेंडिचर आने वाला है। Moving to the next question. Okay, तो इस वीडियो के हम एंड पे पहुंच चुके हैं। झारखंड का जो नेक्स्ट वीडियो प्रपोज है ज़रूर देखना, और जो लोग तैयारी कर रहे हैं इन फील्ड्स में ज़रूर उनको प्रोत्साहन देना और आ, हमारे वीडियोस के बारे में ज़रूर बनाना। और हमारे और भी सेक्शन जो करंट अफेयर्स का सेक्शन तो है ही, स्टैटिक जीके का पार्ट भी आप ज़रूर देख सकते हैं। Very important questions biology, history and other fields like geography and all included है। तो चलते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then good bye, take care.